नमस्कार, स्वागत है आप देख रहे हैं Manchaha News है मैं आपके साथ अंकित सिंह चौहान। शाम की बड़ी खबरों के साथ ये आपका स्वागत है और बढ़ते हैं खबरों की ओर। बता दो कि लगातार क्रिकेट से बाहर रहने के बाद रोहित शर्मा एक बार फिर ट्विटर के पिच पे वापसी किए हैं। वापसी करते ही देश में इतनी बड़ी जो महामारी फैली हुई, यानी कि कह सकते हैं कोरोना वायरस, उसको लेकर लोगों अपने यानी कि अपने प्रशंसकों को नसीहत दे डाली है। ये हम आपको बताते हैं इस खबर के अंदर में कि रोहित शर्मा ने आखिर क्या कुछ कहा है। बताते चलो कि टीम इंडिया के स्टार बल्लेबाज रोहित शर्मा ने इस समय फैली खतरनाक बीमारी कोरोना वायरस को लेकर चिंता जाहिर की है और साथ ही देशवासियों को इससे सतर्क रहने की सलाह भी दे दी है। बताते चलो कि ऑस्ट्रेलिया दौरे में जब वो क्रिकेट में चोटिल हो गए थे, इसके बाद से लगातार उसके अटकलें लगाई जा रही थी कि रोहित शर्मा कब वापसी करेंगे, लेकिन रोहित शर्मा फिलहाल क्रिकेट के पिच पे वापसी नहीं किए हैं और उनकी जो वापसी हुई है ट्विटर के पिच पे हुई है और उन्होंने साथ ही एक बड़ी नसीहत दे दी है अपने फैंस को। तो रोहित शर्मा ने अपने ट्विटर और फेसबुक पर सोमवार को एक वीडियो पोस्ट किया है जिसमें वो लोगों से बीमारी को लेकर सतर्क और सावधान रहने की बात कह रही है। बताते चलो कि रोहित ने कहा है कि पिछले कुछ सप्ताह पहले हमारे लिए काफ़ी मुश्किल रहे हैं और पूरा विश्व इस समय ठहर सा गया है, जो काफ़ी बुरा है। हम आप राह पर वापस आए, इसके लिए ज़रूरी है कि हम सभी एक होकर इस बीमारी से लड़ें और यह हम थोड़ा सतर्क और सावधान रहकर अपने आसपास की जानकारी रखकर कर सकते हैं। यानी कि कह सकते हैं कि रोहित शर्मा सिर्फ क्रिकेट के मैदान पर ही गेंदबाजों के छक्के नहीं छुड़ाते, उन्होंने ट्विटर पिच पे भी आकर इस कोरोना जैसी बीमारी को लोगों से सतर्क रहने की सलाह भी दी है। बताते चलो कि लगातार क्रिकेट से बाहर रहने के बाद भी रोहित शर्मा कहीं ना कहीं लगातार अपने क्रिकेट और अपने फैंस के लिए कुछ न कुछ नया करते हुए नजर आते हैं। उसी को लेकर एक बार फिर रोहित शर्मा ने वापसी की है और अपने प्रशंसकों को अपने प्रशंसकों को तरजीह दे डाली है और कह डाला है कि आप कोरोना जैसे वायरस से सतर्क रहें और साथ ही इससे बचाव के लिए लगातार कोई ना कोई उपाय करते रहें। बताते चलूँ कि रोहित ने कहा है कि इसलिए क्योंकि हम सभी चाहते हैं कि हमारे बच्चे स्कूल जाएं, हम मॉल जाना चाहते हैं, थिएटर में फिल्म देखना चाहते हैं। रोहित ने साथ ही इस बीमारी से लड़ रहे डॉक्टरों की भी तारीफ की है। रोहित ने कहा है, मैं सभी डॉक्टर और पूरे विश्व के मेडिकल स्टाफ के प्रयास की तारीफ करता हूँ, जिन्होंने अपनी जान जोखिम में डालकर उन लोगों की देखभाल की जो कोरोना वायरस से पीड़ित हैं। यानी कि कह सकते हैं कि रोहित शर्मा जल्द से जल्द क्रिकेट में वापसी करेंगे, लेकिन उससे पहले उन्होंने ट्विटर के पिच पर वापसी करके अपने फैंस को नसीहत दे डाली है और इससे सतर्क रहने की कई अहम जानकारियां भी अपने ट्विटर के माध्यम से शेयर की है। इसी प्रकार और भी खबरों से बने रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे साथ बने रहिए। नमस्कार।